नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. हर कोई चाहता है जीवन में धन की कमी कभी नहीं हो और इसके लिए न जाने हम कितने तरीके से मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने में लगे रहते हैं। और शास्त्रों की माने तो माँ लक्ष्मी चंचला होती हैं, क्योंकि जो कभी भी एक स्थान पर रुकती ही नहीं, इसलिए लक्ष्मी इसका मतलब होता है धन। तो धन को अस्थाई बनाने के लिए कुछ उपाय जरूर करना चाहिए ताकि जीवन में धन अस्थाई तौर पर रहे और कभी भी आपको धन की कमी नहीं हो। तो माँ लक्ष्मी को कैसे मनाएं? वैसे तो माँ लक्ष्मी जो धन की देवी हैं, कुछ खास आप उपाय करके उनको प्रसन्न कर सकते हैं। ऋषि विश्वामित्र जो थे, उनके कठोर आदेश के अनुसार लक्ष्मी साधना गोपनीय एवं दुर्लभ है और इसे गुप्त ही रखना चाहिए, ऐसा शास्त्रों में वर्णन है। समुद्र मंथन से पूर्व सभी देवता निर्धन और ऐश्वर्य विहीन हो गए थे। तब लक्ष्मी के प्रकट होने पर देवराज इंद्र ने महालक्ष्मी की स्तुति की, जिससे प्रसन्न होकर महालक्ष्मी ने देवराज इंद्र को वरदान दिया कि तुम्हारे द्वारा ये जो मंत्र पढ़ा गया है, अगर इसको व्यक्ति नियमित रूप से प्रतिदिन तीनों बेला जप करे तो वह कुबेर के तरह सदृश ऐश्वर्य युक्त हो जाएगा। और शास्त्रों में वर्णन आता है कि माँ लक्ष्मी के आठ स्वरूप हैं, लेकिन आठ स्वरूप में तो बहुत सारी लक्ष्मी आती हैं, जैसे कि आदि लक्ष्मी, धान्य लक्ष्मी, धैर्य लक्ष्मी, गज लक्ष्मी, संतान लक्ष्मी, विजय लक्ष्मी, विद्या लक्ष्मी और ऐश्वर्य लक्ष्मी। लेकिन जीवन में अगर हम बात करें धन की कामनाओं के लिए, आप जब आपको जीवन में धन धान्य चाहिए, आप चाहते हैं जीवन में पैसे की कमी नहीं हो, तब मूल मंत्र ओम श्रीं क्लीं, ओम श्रीं क्लीं, ये श्री धान्य लक्ष्मी का मूल मंत्र है। और इसका अगर आप रोज रात में 11 से 1 के बीच अपने बेड पर ही बैठे-बैठे जप करते हैं तो जीवन में धन की कमी कभी नहीं होती, क्योंकि ये मंत्र अपने आप में सिद्ध है। अगर आप कुछ दिनों तक इस लक्ष्मी मंत्र का आप जप करते हैं, अपने उद्देश्य को माँ लक्ष्मी से कहते हैं, तो धन के अभाव को मिटा देंगे आप खुद, क्योंकि जो भक्त कर्जे के चक्रव्यूह में भी फंस गया है वो भी बाहर आ जाता है और जीवन में खुशहाली लौट आती है। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव।